ज़िखतान की सीखर में आपदा प्रबंधन मंत्री गुविंद राम मिगवादों गी बिजपी में गैराय मुख्य मंत्री के चेहरे के विवात को लेकर जम कर निशान अलगाया उन्होंने विजेपी की नेता प्रतिपक्ष राजींद राथोड को लेकर विवादित बयान दिया इसमें उन्होंने कहा कि राजींद राथोड पहले वसुंद्रा राजी की तलवे चारता था आजुनी के सामने मुख्यमंतुरी का दावेदार बन कर बैटा है मेगवाल के इस बयान के बाद भास्मा पे जमकर बवाल मुचा हुआ है इसको लेकर विजेपी मेगवाल को लेकर जमकर हमलावर हो गई है मेगवाल सीगर के लक्षमंगर विधान सबाद शेतर पे पंचायद समीती के भवन के सिलान न्यास समारों में आये थे मंत्रे मेगवाल नेच्वा पंचायद समीदी के भवन का सिला न्यास करने के बाद पत्रकारों को संबोधत कर रहे थे इस दोरान मेगवाल विजेपी पर जमकर बरसी नोंने राजेंद्र राथोर को जमकर आड़े हांतो लिया इस दोरान पत्रकारवारता में पूर्व कींध्र मंत्री सुबाश महरिया के बीजेपी जोइन करने को लेकर सवाल कि아 गया इसके जवाब में मंत्री मेंगवाल ने कहा कि राजवींद्र रात्वोर पहले वसुनद्रा राजवी के तलवे चाड़ता था और अब मुख्यमंत्रे का दावेदार बन गया है मंत्रे गोविंदराम मेगवालनी विजेपी को जम कर निशाना बनाते हुए अपनी पूरी भड़ास निकाली उन्होंने कहा मैं विजेपी में रह चुका हूँ इसलिए मुझसे अच्छा विजेपी के बारे में कोई नहीं जानता उन्होंने तंजुकस्ते वे कहा कि विजेपी वह भट्ती है जिसमें जो भी जाएगा वह भस्म हो जाएगा उन्होंने बिजेपी पर निशाना लगाते वे कहा कि 2008 में बिजेपी ने मेरा टिकेट कार दिया तो मैं ने कॉंग्रेस जोइन की और आज पार्टी ने मुझे काबिनेट मंत्रे बना दिया बिजेपी ने तो मेरी राजनितिक हत्या कर दी थी इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताएं और देखते रहें जनहित टाइम्स